Hello students, welcome back to our YouTube education channel Shikshan Academy. आज के इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड सिक्स्थ का पीरियोडिक असेसमेंट टेस्ट, मतलब यूनिट टेस्ट आपका जो है PERIODICAL ASSESSMENT TEST जिसको बोलते हैं, उसका हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे। SEPTEMBER 2021 का subject mathematics English medium, timing आपका वन आवर का गिवन है एंड टोटल 25 मार्क्स का है ये आपका। तो चलिए यहाँ पे, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जो आपका ये पेपर रहता है 25 मार्क्स का आता है, जिसके अंदर आपको फाइव फाइव मार्क्स के पाँच क्वेश्चंस आते हैं। तो इसको हमें वन बाय वन सॉल्व करेंगे। बट स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो या फिर अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो फर्स्ट ऑफ ऑल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं पहला क्वेश्चन। दूसरे पहले क्वेश्चन के अंदर do as directed, इसके अंदर तीन क्वेश्चन दिए गए और तीनों के तीनों क्वेश्चन काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी सिंपल हैं। इसको हम यहाँ पे पहले सॉल्व करेंगे। चलिए तो पहले नंबर वन नंबर से स्टार्ट करते हैं सॉल्व करना और आगे सॉल्व करते हुए चलते हैं। पहला क्वेश्चन आपका, जो पहला क्वेश्चन है इसके अंदर बोला गया है which number will be formed by we interchanging the digits at units and hundreds place in 123 in the is the new number greater और स्मॉलर देन 123। अब सपोज आपके पास 123 एक नंबर है, अगर हम इसका वंस डिजिट और टेंस डिजिट को इंटरचेंज कर देते हैं, इंटरचेंज मतलब वंस वाले को टेंस के पास, टेंस वाले को वंस के पास लेके जाते हैं, तो जो न्यू नंबर बनेगा वो न्यू नंबर क्या इस नंबर से ज़्यादा होगा या कम होगा, ये आपको बताना है, सिंपल, ठीक है। और कौन सा नंबर बनेगा वो आपको बताना है। तो देखो अगर हम यहाँ पे चेंज कर देते हैं, ये थ्री टू की जगह पे आ जाएगा और टू थ्री की जगह पे आ जाएगा, तो नया नंबर क्या बना आपका 132। अब 123 और 130 में से 2 में से कौन ज़्यादा है, तो न्यू नंबर वाला आपका ग्रेटर आया। तो इसको कैसे लिखोगे ये देखो, तो पहले लिखोगे ओरिजिनल नंबर आपका 123 दिया है, न्यू नंबर आपने क्या फाइंड किया 132, सब्ट्रैक्ट कर दो इसको, ओके। यहाँ पे डायरेक्ट आप बता सकते हो। क्या English बोलने से लगता है आपको डर, तो डरना बंद कीजिए और डाउटनट के English स्पीकिंग कोर्स के साथ आज ही जुड़ जाइए, जहां English के टॉप एक्सपर्ट हिंदी भाषा की मदद से English बोलना सिखाएंगे, वो भी एकदम बेसिक से। अगर आप English से हिचकिचाते हैं, अपने इंटरव्यू के लिए English बोलना चाहते हैं, अपने आप को English में हीरो बनाना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए है। आज ही डाउटनट पर आकर एक कोर्स खरीदिए और अपने खुल के English बोलने के सपने को पूरा कीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है। So new number is greater than the original number, simple सी बात है।
Question number one complete. Second पे आते हैं, क्वेश्चन पे बोला गया which number we will get if we subtract the place value of four from the place value of five. यहाँ पे फाइव आपको एक नंबर दिया गया नाइन फाइव फोर थ्री टू, इसके अंदर अगर हम place value of five find करते हैं और प्लेस वैल्यू ऑफ फोर और इसकी प्लेस वैल्यू में से फाइव के प्लेस वैल्यू में से फोर की प्लेस वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो क्या आंसर आएगा ये हमें बताना है। तो पहले हम फाइव और फोर की प्लेस वैल्यू यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं। तो जब आपको प्लेस वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं, जैसे कि मुझे यहाँ पे चलो फाइव की प्लेस वैल्यू फाइंड करना है तो मैं फाइव को लिख दूंगा एज इट इज़, उसके बाद जितना डिजिट है उतना ज़ीरो लगा दूंगा। तो वन टू थ्री, थ्री डिजिट मतलब थ्री जीरो, ये आपके फाइव की प्लेस वैल्यू आ गया। इसी तरह फोर का प्लेस वैल्यू जो होगा वो फोर हंड्रेड सब्ट्रैक्ट कर देंगे, जो आएगा वो हमारा आंसर। तो देखते हैं कैसे राइट करना है इसको। तो place value of five hundred five is that is five thousand, then place value of four is that is four hundred, then subtract कर दो, सब्ट्रैक्ट फाइव थाउजेंड यहाँ पे इस तरह से आप सब्ट्रैक्ट करोगे फाइव थाउजेंड माइनस फोर हंड्रेड, तो क्या आएगा ज़ीरो में से ज़ीरो और फिफ्टी में से फोर जाएगा, आपका क्या आता है forty six, that is four thousand six hundred आपका आंसर आ जाएगा। तो आंसर क्या आया फोर्टी सिक्स हंड्रेड, ये आपका आंसर आ गया। चलिए क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट। ना एक लास्ट क्वेश्चन फर्स्ट का देख लेते हैं, दैट इज थर्ड नंबर. बोला गया राइट इन वर्ड्स। अब देख सकते हो इसको आप कंफ्यूज हो गए कि हम इसको इंटरनेशनल में राइट करें या फिर इंडियन सिस्टम में। तो देखो अगर इंटरनेशनल में राइट करने के लिए यहाँ पे बोलते, ठीक है, वर्ड में ऐसा कुछ बोला नहीं है, तो हमें खुद पहचानना होगा, क्योंकि देखो ये थर्ड डिजिट, देखो पहले तीन डिजिट के बाद कॉमा है, फिर दो दो डिजिट के बाद, ऐसा किस में आता है इंडियन सिस्टम में। तो आपको इसको इंडियन सिस्टम में आपको न्यूमेरिकल में दैट मीन्स यहाँ पे वर्ड में राइट करना है। तो five lakh two thousand three hundred and twenty four, इस तरह से आप इसको राइट कर सकते हो। काफ़ी सिंपल था क्वेश्चन नंबर वन। ओके, अगर अभी तक आपने नहीं सब्सक्राइब किया तो फर्स्ट ऑफ ऑल सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे। चलिए सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। बोला गया find the product using rearrangement. आपको यहाँ पे प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई तो फाइंड करना है, बट कैसे, रीअरेंजमेंट करके। जैसे कि हमारे पास एक नंबर है four multiply by one eight five three multiply by twenty five. अब इससे मल्टीप्लाई करने जाओगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा, तो रीअरेंजमेंट करने का जिससे इजी इजीली मल्टीप्लाई हो। तो हम फोर को ट्वेंटी फाइव के पास ले जाते हैं, हंड्रेड हो जाएगा। तो वन एट फाइव थ्री यहाँ पे ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई बाई फोर कर दो, तो वन एट फाइव थ्री। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो हंड्रेड आएगा। अब किसी में भी हंड्रेड का मल्टीप्लाई करना है तो क्या करते हैं, सिंपल हम जीरो लगा देते हैं दो ठे ऐसा। ओके, तो ये आंसर हो जाएगा आपका। तो चलिए देखते हैं कैसे आपको लिखना है। ऐसे one eight five three multiply by twenty multiply by four कर दो। फोर को हम यहाँ से कान पकड़ के इधर ला दिए, चलिए अभी क्या किए, 25 एंड 4 को हमने मल्टीप्लाई कर दिया जो कि हमारा 100 आ गया। अब इसके अंदर 1853 को मल्टीप्लाई किया तो क्या आ गया, डबल जीरो लग गया, आपका आंसर आ गया इस तरह से। सेकंड क्वेश्चन इसका बोला गया है रमेश भाई filled his truck diesel tank with 60 litre of diesel on Monday and 40 litre of diesel on Tuesday. दो दिन उन्होंने डीजल भरा, एक मंडे और ट्यूसडे को। देन डीजल का कॉस्ट जो है 85 रुपीज़ पर लीटर है, तो then how much he did he spend in all on diesel. Diesel में उन्होंने कितना स्पेंड किया। अब आपको total litre of diesel find कर लेना है, तो 60 प्लस 40 कितना हो गया, 100। अब 100 को 85 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आंसर आ जाएगा, बट कैसे राइट करेंगे वो देखना है आपको यहाँ पे, ठीक है। तो लिखोगे ही spend in all on diesel, तो 85 मल्टीप्लाई बाय ब्रैकेट में 60 प्लस 40, तो 85 मल्टीप्लाई बाय 100 दैट इज़ 8500 या फिर 8500। तो ये आपका आंसर हो गया। इस तरह से आपको यहाँ पे इसको राइट करना है इसका आंसर। ओके स्टूडेंट, तो क्वेश्चन नंबर 2 यहाँ पे आपका कंप्लीट हुआ। नाउ क्वेश्चन नंबर 3 पे आते हैं, डू एज डायरेक्टेड में। इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छे क्वेश्चन दिए गए, तीन क्वेश्चन हैं। पहला क्वेश्चन है which two numbers have same as a common factor. आपको बता देना है कौन से ऐसे दो नंबर है जिनका कॉमन फैक्टर निकालोगे तो 7 आएगा। ऐसे बहुत सारे नंबर हैं, कोई भी आप दो नंबर राइट कर दो। सपोज मैं लिख देता हूँ 7 एंड 14, ठीक है, इनका कॉमन फैक्टर फाइंड करोगे तो 7 आएगा। नेक्स्ट है आपका second, write common factor of 20 and 25। 20 और 25 का आपको कॉमन फैक्टर राइट करना है, ठीक है। तो आपको देखो सबसे पहले फैक्टर इनके राइट करेंगे। Factors of 20 that is 1 2 4 5 10 and 20। Then factor of 25 find कर लो, 1 5 एंड 25 आएगा। अब factor common factor of 20 and 25, तो देखो दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, एक तो 1 आ रहा है और दूसरा 5 आ रहा है, इसलिए इसके कॉमन फैक्टर क्या आएंगे, सिर्फ 1 एंड 5। नेक्स्ट है आपका question number 3, write first 3 common multiples of 3 and 5। 3 और 5 के फर्स्ट 3 कॉमन मल्टीपल राइट करने हैं। तो कॉमन मल्टीपल राइट करने के लिए सबसे पहले इनके मल्टीपल तो राइट कर लो, फिर देखते हैं कौन कॉमन आते हैं। ये हमने यहाँ पे राइट कर दिए दोनों के, ठीक है। तो कॉमन मल्टीपल राइट किया 3 का और 5 का। तो देखो यहाँ पे 15, यहाँ पे 15, यहाँ पे 30, यहाँ पे 30, सेम जो आ रहा है वही राइट करना है आपको, ठीक है। ये फर्स्ट, ये सेकंड कॉमन, ये थर्ड, तीन कॉमन मल्टीपल हमने राइट कर दिया फर्स्ट 3। तो first 3 common multiple of, यहाँ पे कॉमन लिख देना है आपको, ठीक है। Common first 3 common multiples of 3 and 5 are is equal to 15, 30 and 45। This is your answer. Next है आपका Question number four, question number four में बोला गया find LCM of forty and sixty. Forty और सिक्सटी का आपको यहाँ पे एलसीएम फाइंड करना है। एलसीएम फाइंड करना बहुत ही ईजी है। तो सिंपल क्या करोगे, ऐसे आपको यहाँ पे राइट करना है, फोर्टी सिक्सटी को एक में राइट कर देना है। सबसे छोटे से छोटे नंबर से आप डिवाइड करना, यहाँ पे तो इसको फैक्टर फैक्टराइजेशन करना शुरू करोगे। तो टू से स्टार्ट करते हैं, तो टू से हो रहा है तो फोर्टी का करोगे ट्वेंटी, सिक्सटी का करोगे तो आपका थर्टी आ गया। सेकंड स्टेप में अगेन टू से किया, फिर आपका टू से किया, अब टू से नहीं होगा तो थ्री से करने का, थ्री से नहीं होगा तो फाइव से, तो और आपका आंसर आ जाएगा। और ये सभी जो है इनका मल्टीप्लाई कर दो तो आपका एलसीएम यहाँ पे निकल जाएगा। एलसीएम आपका जो कि आया वन हंड्रेड ट्वेंटी, ये आपका हो गया। इसी के अंदर सेकंड क्वेश्चन है, बोला गया which smallest three digit number is divisible by twelve, eighteen and twenty four. Okay, अगर आपको सिर्फ बोला होता है कौन सा डिविजिबल होता, ठीक है, थ्री डी मतलब स्मॉलेस्ट नंबर, तो आप डायरेक्ट इसका क्या कर सकते थे, वहाँ पे एच सी एफ फाइंड कर लेते तो आपका आंसर आ जाता था। बट यहाँ पे आपको थ्री डिजिट वाला बोला गया है, इसलिए हम यहाँ पे एलसीएम यहाँ पे इसका फाइंड करेंगे इस तरह से। तो कॉमन मल्टीपल फाइंड कर लो पहले, कॉमन मल्टीपल सिक्स का यहाँ पे आपको ट्वेल्व का फाइंड करना है, ठीक है, ट्वेल्व का फाइंड करोगे, ट्वेल्व का फाइंड करने के बाद देन आपको यहाँ पे एटीन का फाइंड करोगे, एटीन के फाइंड करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ट्वेंटी फोर का फाइंड करना है। देखो इसके अंदर क्या चेंज है, मैंने शायद सिक्स का लिख दिया हुआ है, ठीक है। आगे इसको मैं कॉमन मल्टीपल यहाँ पे हम लिख देते हैं पहले ट्वेल्व का, तो ट्वेल्व का ये रहा आपका कॉमन मल्टीपल। ट्वेल्व का आपका टेबल यहाँ पे बोलते जाना है, ठीक है। आगे डैश डैश जैसे मैंने ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, अप टू वन हंड्रेड एट तक लिख दिया है। नेक्स्ट है आपका थ्री डिजिट तक जाना है जहाँ तक आप राइट कर सको। एटीन का कॉमन मल्टीपल राइट कर दो इस तरह से, देन एंड ट्वेंटी फोर का मल्टीपल कॉमन। अब देख लो यहाँ पे कॉमन सबसे पहले इन दोनों में सेम सेम कौन सा आ रहा है थ्री डिजिट, तो वन जीरो एट, तो यही आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो आंसर आपका यहाँ पे आ जाएगा the smallest three digit number which is exactly divisible by twelve, eighteen and twenty four is one zero eight. ये आपका आंसर हो गया, काफ़ी सिंपल था। अभी आगे चलते हैं फिफ्थ नंबर का लास्ट क्वेश्चन हमारा, बोला गया correct, choose the correct options. पहला क्वेश्चन है which polygon has least number of side, सबसे कम नंबर ऑफ साइड कौन से पॉलीगॉन में है? तो पेंटागोन में आपको पता है फाइव होते हैं, रेक्टेंगल में आपको पता है चार यहाँ पे साइड होते हैं, स्क्वायर में भी फोर साइड होते हैं, तो ट्रायंगल में थ्री साइड। तो सबसे कम साइड कौन सा हुआ, थ्री, तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा यहाँ पे, डी वाला, तो यहाँ पे लिखोगे डी ऑप्शन, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टू इसके अंदर बोला गया है। अभी आपको इस तरह से एक फिगर बना के दिया गया होगा, इसके अंदर बोला है which point is not a vertex of triangle, इस ट्रायंगल का वर्टेक्स कौन सा पॉइंट नहीं है। तो देखो बी इसका वर्टेक्स है, सी इसका वर्टेक्स है, जेड इसका वर्टेक्स है, बट ए आपका क्या है, बाहर है, इसलिए आपका वर्टेक्स नहीं होगा ए। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका यहाँ पे बी वाला ऑप्शन, मतलब आंसर आपका ए आएगा, ए, ठीक है, ए ऑप्शन, ए वाला, बी वाला ऑप्शन मतलब ए आंसर आएगा।
थर्ड यहाँ पे क्वेश्चन है, ये इस तरह से आपको फिगर गिवन है, एक ट्रायंगल है यहाँ पे एक्स जेड डब्लू, इसके अंदर ओके वाई जेड डब्लू, इसके अंदर एक्स जो है एक पॉइंट दिया गया है। तो क्वेश्चन में देखो क्या पूछा गया है, which point is not a point on the triangle. अब यहाँ पे कौन सा पॉइंट है जो कि ट्रायंगल के ऊपर नहीं है, जेड तो ट्रायंगल के ऊपर है, वाई भी ट्रायंगल के ऊपर, डब्लू भी, लेकिन ये एक्स जो है वो ट्रायंगल के कैसे है, अंदर है, इसके ऊपर नहीं है। तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, एक्स, मतलब ए वाला ऑप्शन। ठीक है, तो अभी यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो क्वेश्चन और बाकी रह गए इसके अंदर। Question number four, question number four में आपको इस तरह से ट्रायंगल दिया गया है, इसके अंदर भी दो ट्रायंगल है, मतलब एक ट्रायंगल से दो ट्रायंगल बनाया गया है। बोला है which vertices are common in triangle A B C and B C D. तो ए बी सी किधर है आपका ट्रायंगल, तो पहले ए बी सी आपका ट्रायंगल ए रहा, ए बी सी, और दूसरा ट्रायंगल जो है बी सी डी, तो ये रहा बी सी डी आपका। इन दोनों ट्रायंगल में बोला गया कौन सा वर्टिसेस कॉमन है, तो दोनों में आप देखोगे इन दोनों में और कौन सा आ रहा है, ये दोनों सेम आ रहे हैं इसके अंदर बी और सी, तो आंसर क्या आ जाएगा ऑप्शन बी, मतलब बी एंड सी आ जाएगा। ठीक है, फिफ्थ लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके अंदर आपसे पूछा गया है कि in which of the following figure P is the interior of triangle. इसके अंदर बोला गया है कौन से फिगर में पी पॉइंट जो है वो इंटीरियर है, मतलब ट्रायंगल के अंदर आया हुआ है। यहाँ पे देखोगे तो पी पॉइंट इसके वर्टेक्स पे आया, ये तो होगा नहीं। यहाँ पे देखोगे तो ये इसके साइड पे आया हुआ है, ये भी होगा नहीं। इसके अंदर देखोगे तो ये इसके इंटीरियर पार्ट में है, ये आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे एक्सटीरियर तो ये भी नहीं, तो आंसर क्या आएगा आपका यहाँ पे सी वाला ऑप्शन। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ पे कंप्लीट होता है हमारा ये पेपर। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you very much, और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।